Hello everyone, welcome to my channel spicy aroma Sudha Ki Rasoi. Navratri का समय चल रहा है और Navratri में नौ दिन आप इस नाश्ता रेसिपी को बना के खा सकते हैं, snacks रेसिपी को चाय कॉफ़ी के साथ या ऐसे ही बना के घर की बनाई हुई चटनी के साथ खा सकते हैं। तो व्रत में खाई जाने वाली ये बिल्कुल नई तरीके की रेसिपी है, आपको ज़रूर पसंद आएगी। इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा है और बहुत आसानी से बन जाता है। ऊपर की लेयर बहुत ही क्रिस्पी है, आवाज़ सुन सकते हैं, और अंदर का जो लेयर है, टेक्सचर है, वो बहुत ही मुंह में घुल जाने वाला टेक्सचर है। और ये व्रत की snacks रेसिपी देखने में भी बहुत अच्छी लगे, उसके लिए मैंने फॉक से इस पर बहुत अच्छा डिज़ाइन डाला है। चलिए शुरू करते हैं इस व्रत की रेसिपी को बनाना। दो उबले आलू लिए हैं। दो उबले आलू के साथ आप इसे दो लोगों के लिए इस snacks रेसिपी को तैयार कर सकते हैं। उबले आलू को छील लेंगे ठंडा होने के बाद। तो यहाँ पे दोनों आलू को मैंने छील लिया है और पोटैटो मैशर के थ्रू अच्छे से मैश कर लेंगे, या कद्दूकस कर लें या फिर मैश कर लें। बस ये ध्यान रखें इसमें आलू की गुठलियाँ ना रहें, अच्छे से मैश हो जाए। मैश होने के बाद इसे एक मिक्सिंग बॉल में ट्रांसफ़र करेंगे। इसमें एक छोटा चम्मच देसी घी ऐड करेंगे। अब इसे बाइंड करने के लिए तो इसमें व्रत में खाया जाने वाला अरारोट का आटा ऐड करेंगे। अरारोट का आटा व्रत में खाया जाता है और ईज़िली आजकल किसी भी शॉप में मिल जाता है। व्रत के समय तो ये ज़रूर मिल जाता है। तो तीन बड़े टेबल स्पून मैंने अभी अरारोट का आटा डाला है और व्रत में खाया जाने वाला सेंधा नमक यूज़ कर रही हूँ। नॉर्मल नमक यूज़ नहीं करना है व्रत में, सेंधा नमक यूज़ करेंगे और स्वाद के हिसाब से आप इसमें नमक ऐड करेंगे। और अरारोट आटा डालने के बाद आलू के मॉइ आलू में जो मॉइस्चर होता है और जो घी हमने इसमें डाला है उसके मॉइस्चर से इसे अच्छे से हम मिक्स करेंगे। और अगर आपको ड्राई दिखाई दे तो यहाँ पे बिल्कुल मैंने गर्म किया हुआ पानी ऐड किया है, जो दो से तीन टेबल स्पून भी डाला है। बिल्कुल गर्म पानी ऐड करना है, ठंडा पानी नहीं। और गर्म पानी ऐड करने के बाद इसे अच्छे से और मिक्स करना है। थोड़ा थोड़ा पानी डालना है एक एक टेबल स्पून करके। फिर भी अगर आपको बाइंडिंग स्टेज ना मिले इसमें, क्योंकि हमें इसका एक डो बनाना है, तो एक से दो टेबल स्पून अभी मैंने और गर्म पानी ऐड किया है और वापस इसे मिक्स करना शुरू किया है। तो हाथ से या फिर स्पैचुला की हेल्प से आप इसे मिक्स करेंगे और इसे एक डो के फॉर्म में लाएंगे। जैसे आप आटा गूंदते हैं तो जैसे वो इकट्ठा हो जाता है, उसी तरह से हमें इकट्ठा कर लेना है। तो यहाँ पे आलू और अरारोट आटा के साथ हमें एक मिक्सचर मिल गया है जो डो के फॉर्म में है, जैसे कि हम आटा लगाते हैं वैसे फॉर्म में है। अब इसे थोड़ा सा देसी घी लगा के हाथों में और इसे मसल के और अच्छे से चिकना कर लेंगे। तो हाथों से थोड़ा सा इस तरह से पटकते हुए दबा के इसे मसल लेना है और चिकना कर लेना है। अब यहाँ पे हमारा डो तैयार हो चुका है। इसे चार भागों में मैंने डिवाइड किया है। हथेली को हल्का सा ग्रीस करेंगे घी के साथ ताकि आपके हाथों में ये चिपके नहीं। और चार भागों में डिवाइड करने के बा-, बाद इसका एक पोर्शन लेके इस तरह से पतला सा लॉक तैयार करेंगे। इस तरह से पतला सा एक लॉक तैयार कर लेंगे चारों बॉल्स के साथ।
अब मैंने यहाँ पे चाकू की हेल्प से एक इंच के साइज़ में इस लॉक को कट कर लिया है। तो एक एक इंच के साइज़ में कट कर लिया है। जो लास्ट में छोटे पीसेस निकले हैं उसको साइड कर दिया है, वो बाद में इकट्ठा करके दोबारा हम उसका लॉक तैयार करके एक इंच के पीस में कट कर लेंगे। तो इस तरह के सारे लॉक के साथ एक एक इंच के पीसेस से मैंने सारे पीसेस कट कर लिए हैं और जो एक्स्ट्रा साइड में छोटे बचे हैं उन्हें मिक्स करेंगे और इसे वापस रोल आउट करके इस तरह से हाथों से और इसका एक लॉक बना के इसे भी एक इंच के साइज़ में दो पीस मैंने कट कर लिया। तो यहाँ पे हमारे छोटे छोटे पीसेस में लॉक तैयार है। अब यहाँ पे फॉर्क की हेल्प से आप इसे साइड से इस तरह से दबाएंगे जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं। और ये व्रत की snacks रेसिपी इतनी अच्छी डिज़ाइन के साथ किसी को भी देंगे तो बच्चे तो उछल के खाएंगे, अगर आपके बच्चे भी घर में व्रत रख रहे हैं। और इस तरह से बीच में थोड़ा सा दबा देंगे और एक बो डिज़ाइन के जैसा आपको ये snacks रेसिपी मिलेगी। तेल गरम करेंगे, मूंगफली का तेल ले सकते हैं या फिर देसी घी ले सकते हैं। जैसे ही ये मीडियम हाई फ्लेम पे गर्म हो जाए, इसमें एक एक करके नॉर्मल आपकी पैन या कढ़ाई में जितना आराम से आ सकता है उतना डालेंगे और इसे थोड़ा सा धीमी आंच पर पकाएंगे लो टू मीडियम फ्लेम पे और हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक इसे सेक लेंगे। तो यहाँ पे एक बैच तैयार हो चुका है, दूसरा बैच डाल रही हूँ। तो कुछ एक मिनट तो बिल्कुल आप इसे टच नहीं करेंगे, जब नीचे से थोड़ा सा पक जाएगा तो इसे फ्लिप करेंगे और दोनों साइड अच्छे से ब्राउन कलर होने तक आप बिल्कुल लाइट ब्राउन कलर होने देना है। और आप देख सकते हैं कितने अच्छे डिज़ाइन के साथ और कलर के साथ यहाँ पे हमारे व्रत में खाई जाने वाली ये आलू की snacks रेसिपी तैयार है। और ऊपर की लेयर बहुत ही क्रिस्पी बनी है। तो गर्मा गर्म सर्व करें, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। आवाज़ सुन सकते हैं, ऊपर की लेयर काफ़ी क्रिस्पी है और अंदर की तो बहुत ही सॉफ्ट है, बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाला टेक्सचर है अंदर की तरफ और बाहर का लेयर जो क्रिस्पी है, दोनों का कॉम्बिनेशन इस रेसिपी को बहुत ही औसम बनाता है। ऊपर से थोड़ा सा स्पाइसी बनाने के लिए इसे हल्का सा काली मिर्च पाउडर ऊपर से स्प्रिंकल करेंगे और थोड़ा सा खटास इसमें लाने के लिए नींबू का रस मैंने इस पर ऊपर डाल दिया है। टॉस करेंगे अच्छे से नींबू का रस और काली मिर्च इसमें मिल जाए, हल्का सा धनिया पत्ता स्प्रिंकल करके इसे सर्व कर सकते हैं आप। तो यहाँ पे अंदर से तोड़ के दिखा रही हूँ, आप देख सकते हैं अंदर से कितना सॉफ्ट है। तो Navratri के नौ दिनों में या फिर किसी भी व्रत के टाइम इस रेसिपी को बनाइए, बहुत आसान है बनाना और बहुत टेस्टी बनता है। आज की रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, इसे शेयर ज़रूर करिएगा और ऐसी बहुत सारी आगे रेसिपीज़ पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलती हूँ ऐसे ही किसी नई रेसिपीज़ के साथ। Till then take care of yourself. Bye bye, happy Navratri.